हे गाइज, आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Loan Settlement kya hota h। अगर आपका लोन सेटलमेंट हो गया है देन आपके साथ क्या क्या होगा, और अगर आप लोन सेटलमेंट से बचना चाहते हैं तो कैसे आज बच सकते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज की इस वीडियो में इस पर काफ़ी डिटेल में चर्चा करने वाले हैं और वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपके पास पूरे नॉलेज हो और फ्यूचर में अगर आपके साथ कहीं भी ऐसी स्थिति उत्पन्न हो देन आप इसे फेस कर सकते हैं। तो चलिए गाइज, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि लोन सेटलमेंट होता क्या है। जब आप अपने क्रेडिट कार्ड या बैंक लोन पे नहीं कर पाते हैं देन यहाँ पे बैंक आपको एक ऑप्शन देता है कि आप बैंक के साथ एक सेटलमेंट कर लें जिससे आप बैंक को कुछ पैसे देने होते हैं। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में रखने वाली है बात है कि बैंक यहाँ पे एग्री कर सकता है बैंक सेटलमेंट के लिए या फिर नहीं कर सकता है। जब बैंक एग्री होगा देन ही आप अपना लोन सेटलमेंट कर सकते हैं। अगर बैंक एग्री नहीं होता है तो यहाँ पे आपका लोन सेटलमेंट नहीं होगा। इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अब इसमें हम डिटेल में थोड़ा बहुत जान लेते हैं कि लोन सेटलमेंट होता क्या है। तो लोन सेटलमेंट तभी होता है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ। यहाँ पे जैसे आपने मान लीजिए एक लाख रुपीज़ का लोन लिया और आप एक लाख रुपीज़ लोन पे नहीं कर पा रहे हैं, तो यहाँ पे बैंक क्या करेगी कि आपको एक ऑप्शन दे देगी लोन सेटलमेंट का। यहाँ पे आपको क्या बोलेगी बैंक कि आप थर्टी या फोर्टी या फिफ्टी जितना हो सके आप बैंक को पे कर दीजिए, जिससे बैंक वाले आपको कॉल करना बंद कर देंगे। बैंक अपने बुक्स में जो बैंक की डायरी होती है उसमें ये मेंशन कर देगी कि आपका लोन सेटल्ड हो गया है, जिसे इसे बोलते हैं हम लोग लोन सेटलमेंट। अब हम बात करने वाले हैं कि अब आपका लोन अगर सेटल हो चुका है तो आपके फ्यूचर लोन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, क्या फ्यूचर में आपको लोन मिलेंगे या फिर आपके सिबिल स्कोर पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पे एक चीज़ आपको मैंने ऑलरेडी बता चुका था कि जब आपका लोन सेटल हो चुका है तो बैंक अपने डायरी में ये मेंशन कर देती है कि आपका लोन सेटल हो चुका है। लेकिन यही चीज़ आपको सिबिल को भी बैंक क्या करती है, सेंड कर देती है कि इनका बैंक का लोन जो है सेटल हो चुका है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि लोन क्लोज होना और लोन सेटल होना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं और दोनों आपके सिबिल को अफेक्ट करते हैं। जैसे अगर बैंक आपके साथ जो और बैंक के साथ लोन सेटलमेंट हुआ है तो बैंक यहाँ पे क्रेडिट ब्यूरो को ये मैसेज सेंड कर देगी कि इनका लोन जो है सेटल हो चुका है और आपने अगर टोटल अमाउंट पे कर दिए हैं देन यहाँ पे आपको बैंक ये मैसेज क्रेडिट ब्यूरो को सेंड कर देती है कि आपका लोन क्लोज हो चुका है। यही एक फैक्टर है जहाँ पे आपके सिबिल स्कोर को अफेक्ट कर देता है। यहाँ पे अगर सेटल हो चुका है देन आपके सिबिल स्कोर में निगेटिव बिहेवियर शो करेगा, यानी आपका सिबिल स्कोर डाउन होगा। सेटल्ड और क्लोज में आप अच्छे से फ़र्क करना जान गए होंगे और आपके लिए ये पता ज़रूर चल गया होगा कि सेटल से आपके सिबिल स्कोर में और फ्यूचर में लोन मिलने के भी चांसेस बहुत ही कम हो जाते हैं। कोई भी बैंक आपको फ्यूचर में लोन नहीं देगा और बहुत ही मुश्किल से आपको मे बी वन परसेंट चांस है कि आपको मिल जाए, लेकिन मिलने के चांसेस बहुत ही कम हो जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपने जिस बैंक के साथ लोन सेटलमेंट किया है वही बैंक आपको लोन नहीं देगी। इंडिया में किसी भी बैंक में आपको लोन नहीं मिलेगा, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि अगर आपका जो है सिबिल स्कोर पे बैड इफेक्ट हो गया है तो ये निगेटिव इम्पैक्ट आपके सिबिल स्कोर पे कब तक रहेगा, ये भी जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये जो आपके सिबिल स्कोर पे निगेटिव शो कर रहा है ये आपको सेवन ईयर्स तक शो करेगा। अब हम बात करते हैं कि अब आपको क्या करना चाहिए लोन सेटलमेंट से बचने के लिए, ताकि आपको फ्यूचर में ऐसी कोई परेशानी ना आए। तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताना चाहता हूं जिससे आप लोन सेटलमेंट से बच सकते हैं फ्यूचर में। तो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जो आप लोन अप्लाई करने जा रहे हैं, देन आपको इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो मैं जो सबसे पहला पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी भी लोन को अप्लाई करने जा रहे हैं तो किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप पहले एडवाइस ले लीजिए और एक प्लानिंग कर लीजिए, क्योंकि प्लानिंग से आप बहुत सारे ऐसे सर्कमस्टेंसेज होते हैं लाइफ में या फिर लोन में आपको बचाव मिलेगा जिससे आप फ्यूचर्स में सेटलमेंट से बच सकते हैं। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अब जो दूसरा पॉइंट है कि आपको एक लॉन्ग टेन्योर सेट करना है। यहाँ पे अगर आपको लगता है कि आप शॉर्ट टाइम में अपना पेमेंट लोन रिपेमेंट नहीं कर सकते हैं तो आपको एक लॉन्ग टेन्योर सेट करना है जिसे आप अपने बैंक से रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं जहां से आप लोन ले रहे हैं कि अगर कोई ऐसा ऑप्शन है तो आपको एक लॉन्ग टर्म वाले लोन दिए जाए जिससे आपको पे करने में भी आसानी हो और ईएमआई भी कम हो। लेकिन हाँ, जितना ज़्यादा आप लॉन्ग टर्म का लोन लीजिएगा उतने ज़्यादा आपको इंटरेस्ट लगेंगे। तो ये ऑप्शन उसी कंडीशन में चूज कीजिएगा जब आपको लगे कि आप इतने ईएमआई पे नहीं कर सकते हैं शॉर्ट टर्म में, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। जो तीसरा ऑप्शन है जिसे आप कंसिडर कर सकते हैं, डेप्ट कंसोलिडेशन। इसमें क्या होता है कि आप अपने जो एग्जिस्टिंग लोन है उसे नए लोन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको पहले बैंक से रिक्वेस्ट करना पड़ेगा। ये बैंक पर डिपेंड करता है कि आपको ये ऑप्शन दे रहा है या नहीं दे रहा है, बट जनरली मिल जाता है और इस पर आपको कम इंटरेस्ट रेट भी चार्ज होता है। तो ये एक काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है जिससे आप जो है लोन सेटलमेंट से बच सकते हैं। अब जो फोर्थ पॉइंट है, इसमें आप क्या कर सकते हैं, एक सिक्योर्ड लोन ले सकते हैं।
आप म्यूचुअल फंड के अगेंस्ट लोन ले सकते हैं, एफडी के अगेंस्ट लोन ले सकते हैं, या फिर गोल्ड के अगेंस्ट लोन ले सकते हैं, या फिर अपने स्टॉक्स के अगेंस्ट लोन ले सकते हैं, जिससे आपको कम इंटरेस्ट रेट पे एक अच्छा खासा लोन मिल जाता है, जिससे आपको कम इंटरेस्ट रेट देना होगा। तो ये भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जिससे आप अपना जो है लोन सेटलमेंट को कम कर सकते हैं या फिर लोन सेटलमेंट से बच सकते हैं। अब जो फिफ्थ पॉइंट है, इसमें आप एक इमरजेंसी फंड रख सकते हैं, जिसमें क्या होगा कि अगर फ्यूचर में आपको ऐसी स्थिति पैदा हो जाए जिसमें आप लोन अब, आपकी अर्निंग ना हो या फिर आप लोन पे करने की स्थिति में ना हो, तो आप उस इमरजेंसी फंड से आप अपने लोन को रिपेमेंट कर सके, जिससे क्या होगा कि आपका सिबिल स्कोर भी अच्छा होगा और आप पर कोई निगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा फ्यूचर में लोन वगैरह को लेकर। तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन है। अब जो सिक्स पॉइंट है जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप फिफ्थ चारों पांचों पॉइंट जो मैंने आपको बताया वो फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं और आपको बैंक के साथ सेटलमेंट करना ही है, देन आपको वहाँ पे चूज करना है One time settlement. इसमें क्या होगा कि आपका एक बार में ही सारा कुछ सेटल हो जाएगा। और एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, इससे आपका सिबिल स्कोर इम्पैक्ट होगा, निगेटिव आपका सिबिल स्कोर हो जाएगा और क्या होगा कि आप सात साल तक आपके सिबिल स्कोर में ये चीज़ शो होता रहेगा जब तक आपका सिबिल स्कोर रिस्टोर नहीं होता है। तो आई होप गाइज कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।